Hello students, welcome once again in Sunder Sir's classes. मैं सुंदर सर एक बार फिर सबका स्वागत करता हूं Sunder Sir's Classes में। तो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं आज कौन सा टॉपिक है हमारे इस वीडियो में। तो आज का जो टॉपिक है वो टॉपिक एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, एक कॉमन सा टॉपिक है जिसमें अक्सर स्टूडेंट मिस्टेक करते हैं और वो टॉपिक देखने में तो बहुत ही सिंपल टॉपिक है लेकिन उसका जो इम्पोर्टेंस है वो बहुत ज़्यादा होता है। और अगर आप करेक्ट ग्रामर को लिखना या बोलना चाहते हैं तो आपको इसके बारे में नॉलेज होनी बहुत ही आवश्यक है। तो चलिए बता दूं कि आज का हमारा जो टॉपिक है वो हमारा है OF या फिर Apostrophe विद नाउन, कि नाउन के साथ आप OF या फिर Apostrophe कोमा का यूज आप कहाँ करते हैं। एक इम्पोर्टेंट है ये और पंक्चुएशन का भी एक पार्ट है ये, पंक्चुएशन के अंतर्गत भी ये चीज़ें बताई जाती है। आज हम इसी टॉपिक पर जो है पूरे विस्तार से मैं आपको बताऊंगा कि इसके बारे में पूरे रूल्स जो इससे संबंधित यानी Apostrophe और OF से संबंधित पूरे रूल्स जो है मैं एक एक करके आपके सामने बिल्कुल क्लियर बताऊंगा। तो इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए और चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं हमारी ये वीडियो। तो फ्रेंड्स अगर बात करें मैं सबसे पहले कि Apostrophe इज यूज्ड, कि Apostrophe का यूज हम कहाँ करते हैं, तो Apostrophe का सबसे पहला जो यूज है वो क्या करता है, विद लिविंग थिंग्स या living objects to make possessive case. तो सबसे पहली बात तो ये है कि Apostrophe का यूज जो है हम possessive case बनाने के लिए, यानी नाउन का possessive case बनाने के लिए प्रयोग करते हैं, और वो भी किसका, लिविंग थिंग्स का, सजीव वस्तुओं का जो है हम possessive case बनाते हैं। एग्जाम्पल देखिए सबसे पहले जैसे जैसे हमने लिखा राजू's बुक, तो यहाँ हमने राजू ये भी है, या डॉग्स टेल, या हमने लिखा चाइल्ड्स टॉयज, तो यहाँ हमने चाइल्ड है, डॉग है, राजू है, ये सभी क्या है, लिविंग थिंग्स है। तो इनका हमने पॉजेसिव बना दिया, राजू की पुस्तक, कुत्ते की पूंछ, बच्चे के खिलौने, यानी बच्चे के खिलौने, तो यहाँ हमने उसका पॉजेसिव बनाया है। और इसके रूल्स देखिए next, if a word ends in S, ये चीज आप बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये चीज आप देखिए, ये तो आपको सबको लगभग पता है। अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूं थोड़ा सा आप ध्यान से देखना है कि ये कहता है कि अगर किसी वर्ड के लास्ट में एस आता है, वर्ड के लास्ट में एस आता है, तो वहां हमने क्या करना है, केवल Apostrophe का कॉमा का प्रयोग करना है, उसके साथ उसके बाद हमने एस नहीं लगाना, ये चीज ध्यान रखनी है। एग्जाम्पल जैसे हमने लिखा यहाँ गर्ल्स कॉलेज, देखिए यहाँ पर हमारे पास ऑलरेडी वर्ड हमारे पास है गर्ल्स, एस लास्ट में आ रहा है, तो हमने यहाँ क्या किया, केवल एस के बाद हमने केवल आपने देखा यहाँ Apostrophe का प्रयोग किया।
यानी इसके बाद ये नहीं है कि इसके बाद हमने और एस लगाना है, ऐसा नहीं है। तो इस चीज का आपने ध्यान। नेक्स्ट देखिए, जैसे बॉयज स्कूल, तो यहाँ ऑलरेडी हमारे पास एस लास्ट में है, तो यहाँ हमने क्या लगाना है, केवल Apostrophe कॉमा लगाना है, उसके बाद एस हमने नहीं लगाना है। तो ये जैसे teachers attendance register, students attendance register, तो ये सारी चीजें जो है इस प्रकार से लास्ट में एस आता है, उसके बाद Apostrophe सिर्फ कॉमा लगाएंगे, एस नहीं लगाएंगे, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट रूल देखिए, नेक्स्ट में कहता है कि don't use S if a word ends in hissing sound. Hissing sound क्या होती है, जैसे लास्ट में स की आवाज, यानी इस प्रकार की श की आवाज से आती हो, हिसिंग साउंड इसको बोलते हैं हम। अगर किसी वर्ड के लास्ट में स की आवाज आ रही हो तो उसके बाद भी हम Apostrophe एस नहीं लगाते। देखिए एग्जाम्पल इसके, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये आपका। जैसे फॉर पीस सेक, देखिए पीस सो की आवाज, इसी प्रकार जैसे कॉन्शियंस सेक, यानी स किसी आवाज जहां निकलती हो तो वहां हमने केवल वहां पर भी हमने क्या करना है, केवल Apostrophe कॉमा लगाना है, इसके बाद भी आपने एस का प्रयोग नहीं करना है। उम्मीद करता हूं ये समझ में आए होंगे तीनों। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, नेक्स्ट पॉइंट में क्या कहता है, don't use apostrophe with his, her, yours, theirs, ours. ये जो हमारे पास है, जितने भी हमारे पास ये प्रोनाउंस है, पोजेसिव प्रोनाउंस है, इनके साथ आपने क्या करना है, किसी के साथ भी आपने Apostrophe एस का प्रयोग नहीं करना, Apostrophe का यूज नहीं करना इनके साथ। ये चीज आपने अच्छी तरीके से दिमाग में बैठा लेनी है। एग्जाम्पल जैसे देखिए, योर्स फेथफुली, एग्जाम्पल हम लास्ट में, या योर्स ट्रूली, योर्स ओबीडेंटली, तो यहाँ हमने क्या है, योर्स सिंसियरली, तो यहाँ जो हमारे पास जैसे योर्स आता है तो अक्सर ये बच्चे ना कई बार यहाँ मिस्टेक कर देते हैं, इसके साथ Apostrophe लगा देते हैं। तो इस चीज का आपने ध्यान रखना है कि पॉजेसिव प्रोनाउन के साथ जो है ऑलरेडी पॉजेसिव होता है, इसके साथ Apostrophe आपने नहीं लगाना, और यही चीज आपने ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है इसका, यूज Apostrophe विद टाइटल्स। देखिए जो टाइटल्स होते हैं विद द लास्ट वर्ड, ये पॉइंट नोट करने वाली बात है। जैसे टाइटल्स यानी कि हम एक से ज़्यादा वर्ड्स अगर होते हैं हमारे पास से किसी एक पर्टिकुलर में, तो उसमें जो लास्ट वाला वर्ड होता है हमने Apostrophe एस लास्ट वाले वर्ड के साथ लगाना होता है। जैसे देखिए, जैसे फादर इन लॉ, जैसे हमारे पास ये वर्ड है फादर इन लॉज, तो लास्ट जो हमारे पास इसका पार्ट है तो यहाँ हमने Apostrophe एस लगा दिया। इसी प्रकार जैसे कमांडर इन चीफ, तो ये हमारे पास वर्ड है, ये हमारे पास एक टाइटल है कमांडर इन चीफ, तो यहाँ हमने चीफ लास्ट जो पार्ट आया हमने उसके साथ हमने Apostrophe लगाना है। Son in laws, daughter in laws, commander in chief, ठीक है ना, फील्ड इन चार्ज, तो जो भी है हमारे पास, तो वहां हमने लास्ट जो वर्ड आता है उसके साथ आपने Apostrophe कॉमा या एस लगाना है। इस चीज का भी आपने ध्यान रखना है।
और आगे देखिए इसमें, अब आगे ये तो हमारा एस है, अब आगे देखिए कहते हैं use of, अब ये करना है कि विद नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स, ये ध्यान रखना है कि अगर नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स का अगर आप पॉजेसिव बना रहे हो तब आपने वहां पर Apostrophe का प्रयोग नहीं करना, वहां आपने केवल OF का प्रयोग करना है। अब देखिए बुक्स पेजेस, अब यहां पर बुक्स क्या है, नॉन लिविंग है, इसलिए इसके साथ Apostrophe कॉमा नहीं लगेगा। इसका मतलब ये सेंटेंस क्या हमारा रॉन्ग है। सही क्या बनेगा इसमें, पेजेस OF बुक, क्योंकि बुक जो है नॉन लिविंग है। नेक्स्ट देखिए जैसे चेयर्स लेग, एक बार फिर वही आ गया चेयर्स, चेयर हमारे पास नॉन लिविंग है, इसके साथ जो लगाया ये नहीं लगेगा, क्या बन जाएगा, लेग OF चेयर, तो आपने ये इसका सही बनेगा। चलिए फ्रेंड्स कुछ और एग्जाम्पल जो है इसके रूल्स कुछ। अगला है क्या है कि पर्सोनिफिकेशन OF एनीथिंग। अब इसमें एक चीज ध्यान रखना, जैसे अभी हमने पीछे देखा कि नॉन लिविंग थिंग्स के साथ हम Apostrophe नहीं लगाते, लेकिन यहाँ कुछ एक्सेप्शंस हैं, अभी मैं आपको जो बता रहा हूँ तो वो आपने ध्यान रखना कि एक्सेप्शन किस वे में है। सबसे पहली बात, अगर किसी नॉन लिविंग थिंग्स का पर्सोनिफिकेशन अगर किया गया, अगर मानवीकरण उसका प्रयोग में लिया, अगर लाया गया है, तब जैसे जैसे हमने कहा यहाँ sun's fury, nature's love, death's hand, death's hand, time's wave, तो इस प्रकार से हमने अगर किसी नॉन लिविंग थिंग्स का अगर हमने मानवीकरण कर दिया, उसका पर्सोनिफिकेशन किया है, तो अब भी आप हमने क्या करना है, यहाँ पर Apostrophe एस का प्रयोग आप करेंगे। तो ये चीज का भी आपने ध्यान रखना है। इसके बाद कि किसके साथ, टाइम, वेट और प्लेस के साथ भी हम Apostrophe एस का प्रयोग करते हैं कुछ परिस्थितियों में। एग्जाम्पल देखिए, जैसे यहाँ लिखा ए डेज लीव, यहाँ Apostrophe ए डेज लीव, एक दिन की छुट्टी, या इसी प्रकार से आर्म्स लेंथ, ये क्या है हमारे पास एक आर्म्स लेंथ, एक लेंथ लंबाई से, या अ पाउंड्स वेट, एक पाउंड का वेट। तो यहां पर वेट, प्लेस या फिर टाइम के साथ भी हम Apostrophe एस का प्रयोग करेंगे अगर इन परिस्थितियों में यूज किया गया है तो। इसके बाद अगर हम और देखें विद सम रिस्पेक्टेबल नाउन्स, कुछ हमारे पास ऐसे रिस्पेक्टेबल नाउन्स होते हैं जिनके साथ भी हम Apostrophe एस का प्रयोग करते हैं। जैसे यहां हमने लिखा, यहां आ जाएगा आपका कोर्ट्स ऑर्डर, कोर्ट्स ऑर्डर, अभी हमारे पास जो कोर्ट्स होता है रिस्पेक्टेबल होता है हमारे लिए। इसी प्रकार जैसे ड्यूटीज कॉल, तो ड्यूटी भी हमारे लिए क्या होता है, कर्तव्य होता है हमारे लिए, रिस्पेक्टेबल होता है। जैसे ड्यूटीज कॉल या कोर्ट्स ऑर्डर, तो इसके साथ भी आपने प्रयोग करना है हमने किस चीज का, Apostrophe का। इसके बाद कुछ होते, कुछ एक फ्रेजेज होती है हमारे पास जिनके अंदर जो है ऑटोमेटिकली हम प्रयोग करते हैं Apostrophe का। जैसे देखिए एट वंस विट्स, जैसे वंस विट्स मुहावरा भी होता है जिस प्रकार फ्रेजेस, या एट स्टोन्स थ्रो, यानी भी कोई किसी प्रकार के इडियम्स या फ्रेजेज हमारे पास होती हैं तो उनके साथ भी कुछ एक फ्रेजेज होती हैं जिनके साथ Apostrophe जो है वो उनके साथ होता है, हम प्रयोग करते हैं। तो ये भी आपने ध्यान रखना कि इन चीज़ों के साथ भी हम Apostrophe का यूज करते हैं। अगर हम इसके बाद लें कि कुछ सम ज्योग्राफिकल नेम्स होते हैं हमारे पास, कुछ जो हमारे पास खगोलीय पिंड होते हैं या आकाशीय पिंड होते हैं, तो उनके साथ भी हमने जो है प्लैनेट्स वगैरह है इन चीज़ों के साथ भी हम यूज़ करते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अर्थ्स एटमॉस्फेयर, अर्थ्स एटमॉस्फेयर, तो यहाँ पर क्या हो गया, अर्थ जो है एक ज्योग्राफिकल और एक भौगोलिक पिंड है, तो इसके साथ भी हम Apostrophe का प्रयोग करेंगे इस प्रकार से अगर हम यूज करते हैं तो। अब इसमें एक चीज आपने ध्यान रखनी है स्टूडेंट्स, ये जो हमने ये इस पॉइंट को आपने सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखना, कभी भी आपने किसी सेंटेंस में डबल Apostrophe का प्रयोग आपने नहीं करना है। Double apostrophe is not allowed. Example देखिए, जैसे यहां लिखा है माय फ्रेंड्स सेक्रेटरीज, अब देखिए इसमें सेक्रेटरी का भी लगाया हुआ है और फ्रेंड के भी दो दो Apostrophe आ रहे हैं इसमें, तो ये सेंटेंस आपका रॉन्ग होगा। इस प्रकार आपने डबल, अ, जो है Apostrophe आप प्रयोग नहीं करेंगे। तो इसका सॉल्यूशन, इसको आप सही कैसे लिख सकते हैं, the mother of my friend secretary. तो इसमें आपने जो है Apostrophe एक को ही केवल अपने Apostrophe लगाना है, जो मेन है आपने उसके साथ Apostrophe लगाना है, जिसका दूसरे के साथ जो है, यानी जिसके साथ आपका डायरेक्ट लिंक है आपने केवल उसी के साथ Apostrophe लगाना है, दूसरे वाले के साथ नहीं लगाना है। आपका लिंक किसके साथ है, आपके फ्रेंड के साथ है, तो आप Apostrophe किसके साथ लगाएंगे, फ्रेंड के साथ लगाएंगे। उसके सेक्रेटरी की माँ जो भी आगे है एक्स वाई जेड, हमने उसके साथ नहीं लगाना। तो ये है, अ, जो कुछ रूल्स हैं हमारे Apostrophe से संबंधित, इनका आपने ध्यान रखना है। तो स्टूडेंट्स, अ, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें मैंने आपको बड़े विस्तार से एक्सप्लेन किया है कि Apostrophe या OF का प्रयोग हम कहाँ और किन परिस्थितियों में करते हैं। विशेष तौर पे जो है इसमें यही ध्यान रखने वाली बात है कि जब हम possessive case बनाते हैं नाउन का तब हम इसका प्रयोग करते हैं। और स्टूडेंट्स उम्मीद करता हूँ ये लेसन, अ, आज का आपको ज़रूर पसंद आया होगा, आपके लिए फ़ायदेमंद भी होगा। आपको लेसन कैसा लगा एक बार कमेंट करके आप ज़रूर बताइए और इसी प्रकार से लगातार आप मेरे साथ बने रहिए। फिर मिलते हैं इसी प्रकार एक और रोचक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ कुछ और फैक्ट्स को लेकर आपके सामने मैं बहुत जल्दी हाजिर होता हूं। तब तक have a nice day, thank you.